नमस्कार साथियो मैं मोईच शर्मा आप सभी का अभी उदे आयस्ट अपिज में हार दिख स्वामत करता हूँ आज जो हम क्लास है हमारी उसमें हम 2019 CSET पेपर और UPPSC का आज हम सॉल करेंगे जिसमें हम Maths और Reasoning के सवालों को देखेंगे और ये जानेंगे कि इन सवालों को हम यहाँ पे कितने आसानी से सॉल्ट कर सकते हैं और इनकी एक अप्रोच जानेंगे तो आईए सवाल अगर क्लास ही शुरुबात करते हैं बिना समय ब्यारत काते हुए तो 37 नंबर सवाल जो आपको दिख रहा है स्क्रीन पर क्या है चूज दा करेक्ट ऑप्शन यही है तो क्या है choose the number which is different from the others पहला question है तो यह आपको दिख रहा है तीन का cube है यह 4 का cube है यह 5 का cube है लेकिन यह 12 का square है यह हमारा answer हो जागा इसमें different from the others पुला था इसलिए 39 39 लिखा हुआ है computer c o m p u t e r code क्या है b n l o t s d q चीक है number लिख लिजे सबसे best होता है number लिख लिजे तो क्या होता है तीन कितना होता है 15 13 16 21 और 16 होता है p का q p q r s t 2 20 5 MR और 16 कितना होता ह्या अथारा ओके तो यह number लिखे हमने अब b का number क्या होता है 2 9 k n का number कितना होता है 14 l का कितना होता है 12 o का कितना होगा 15 बिदा कितना होगा 20 ड का चार और आर क्यों कितना हो जाएगा 17 तो आप सब में क्या कर में कर एंप सब्सक्राइब कर सकते हैं यूज़ थे अब कितना होगा इस का नम्बर हमको पता कितना होता है 19 होता है यहां 15 हो जाएगा एपका 6 हो जाएगा इसका हो जाएगा 20 इसका हो जाएगा 23 इसका हो जाएगा 1 इसका हो जाएगा 18 इसका हो जाएगा 5 तो आप कम करते जाएगे बस तो आपका उसमें आंसर क्या है दी चलिए 43 सवाल पढ़िए 43 में कहरा है कि a mother is four time as old as daughter थेक है क्या है यह mother है और यह daughter है अगर daughter को x मान रहा हूं तो यह 4x हो रही है and father is 5 times as old as his daughter तो father यह है तो father क्या है यह है गोलाई दो some of the mother and father is okay some of father और mother का age add कर देंगे तो कितना आ जाएगा 135 years 9x equal to 135 तो x equal to कितना आ गया कितना आ जाएगा 15 आ जाएगा daughter की एच इतना अभी पंदर है चलिए next सवाल next सवाल है आपका की रमन runs faster than Mohan but not as fast as करीम okay रमन को arts denote किया faster than Mohan तो रमन faster than Mohan है but not as fast as करीम तो करीम सबसे तेर का order है इसके इनके साब से करीम run faster than Suman तो करीम जो है ना समन से भी तेज है but not as fast as अभीना तो इसमें बोला कि अभीना सबसे तेज है तो Suman की position हमारे पास fix नहीं है अब Suman यहां भी हो सकती है यहां भी हो सकती है और यहां की हो सकती है कोई fix position नहीं सुमन की लेकिन हमसे पूछा क्या सवाल देख लेते हैं वहां हो रन फास्त है तो पास्त है अभीना भी है option c 50 नंबर सवाल पढ़िए और एनी टू सेट्स ए एंड बी ए माइनस ए माइनस इंड ए माइनस ए माइनस बी बोला है तो मुझे बताईए यह कोई a है और यह कोई b है ओके तो इसके अगर मैं देखिये अगर ऐसे कर दूँगा तो कुछ भी नहीं आएगा माइनस करने पर लेकिन जब मैंने a को बनाया ऐसे और b को बनाया ऐसे तो यह क्या आया यह a intersection b आया आया की नहीं आया तो आपने क्या देखा यह तो बचा only a और यह क्या बचा only b और यह क्या बचा a intersection b तो बोला है अगर a में से हम a माइनस b कर दें तो मुझे बताइए क्या बच जाएगा कुछ अन्यों एक तो आप बोलें सर सिर्फ और सिर्फ बी पार बच जाएगा कि इतना बच जाएगा सर द सिर्फ बी और बच जाएगा तो ब बचेगा ना, बैसे इसमें लॉजिक लगा जाती है, यहाँ पर देखा जाए, तो यहाँ पर यह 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 है, और A-B, मतलब A-B अगर करें, तो क्या बचेगा हमारे पास, यह बचेगा, उसमें से यह माईनस कर देंगे, तो यह बच जाएगा, हमारे पास only B part, क्या बढ़ जाएगा हमारे पास सिर्फ यह बी पार्ट बढ़ जाएगा हमारा आंसर की हो जाएगा बी हो जाएगा तुम्हें 51 51 क्या कहता है कि the difference of median and mode of the following data अब following data का हमको median और mode निकालना है तो mode आपको पता है क्या होता है जो maximum time क्या होता है repeat होता है maximum time जो repeat होरा है यहां पर देखे क्या होरा ह тор यह होरा हЕТ कि इसका mode क्या हैगा और इसका median निकालना है कज निकालना है अब materia निकालना है तो मीडिय निकालते हैं पहले इसको ascending order में करेंगे च्छोटे से बड़े में इसको arrange कर एंगे और एरेंज करने के बाद क्या करेंगे number of terms किलनेंगे number of terms किलनेते इंग कितनी है एक दो, ती, चार, पांच, चाहत, आठ, नो तस ग्यारा जड़ा होगे इसारी को घ्यारा कि एक दो, ती, चार पांच, उच्छे शात, आठ नो, दस ग्यारा करका ग्यारा है 14, 15, 16, 17, 18, 18, Hypn 24, c prison कि यही हमारा इसका क्या बन जाएगा तो मीडियन कितना आ रहा है आप मुझे बताएंगे तो आप बोलाएं इन विच करन शेंचुरी गाली गाली गालए तो यह काशसित क्या है यह फोर से भांग जाही люб nah हिसमें जाएगा नहीं इसमें जाएगा नहीं और इसमें भी जाएगाए एक इसमें जाएगा तो इसका अपना कि यह फोर से भाग जा रहा है इसलिए इसमें फैब्लरी में 29 डेज होंगे किसमें देज सो के अंदर चलिए अब बोला है if the cost price of 10 shirts cost price of 10 shirts equal to selling price of 8 shirts तो cost price upon SP का रेशियो कितना आजए 4 upon 5 तो मेरे लिए 4 तो cost price पांच selling price तो कितनी बड़ी एक कितना कमाया profit मैंने एक profit कमाया कितने पर चार रुपे तो कितना percent profit होगे 25 percent profit होगे यह answer है अब बोलाए choose the odd pair अब odd pair में जो बताइए wine कम किस में बड़ते हैं bottle में tea किस में पीते हैं cup में water picture में और बाल बैट के बाल में आती है कि नहीं तो यही हमारा answer है 55 सबाल each of the sides of the triangle is 4 cm less than the sum of the other two sides okay कोई triangle है हमारा a b c इसमें condition बनेगी isolist triangle भी हो सकता है equal triangle भी हो सकता है या फिर scallion triangle भी हो सकता है तो हमने क्या हमारा equal triangle माल जाब पहले ठीक है सर equal triangle माल जाब क्या बोला है कि सर एक side का जो sum है वो दोनों side के sum से 4 कम है यह होगा होगा तो माइनस एक्वल टू माइनस 4 तो एक का वैल्यू 4 आगे सर और सर एक्वल है ट्रैंगल भी होता है अब बुला है 57 57 में क्या बुला है कि तू नंबर सा सच डेट एट देर सम डिफरेंस और प्रड़क्ट का क्या दे रखा है रेखा है रेखा है बहुत अच्छी बात है कि दो नंबरें मतलब क्या दे दिया है कि एक्स प्लस यिज़ टो 5 के ने दिया और एक्स माइनस वाइक्वल टो के ने दिया बिल्कुल दे दिया यही तो और Hein能 5 तो आप मुझे बता दीजिये 2x का value कितना हो जाएगा तो आप बोलेंगे सर कितना जाएगा मुझे बता यह क्या बोला है 3k into k कितना हुआ 18 दे रहा है न प्रोडक्ट तो 3k square equal to 18 तो k square का value कितना हुआगा आप बोलेंगे सर 6 आ रहा है ओके 6 आगे सर अब पूचा क्या है the difference of their square अब difference of their square मतलब क्या हुआ कि x का square minus y का square और हमने पढ़ा है x plus y और x minus y होता है इसका formula तो x plus y का value 3k और इसका value k तो कितना हो जाएगा सर 3k square हो जाएगा और 3 into 6 कितना होता है सर 18 होता है और इसका answer 18 ही आएगा ठीक है यहाँ पर option गलत है जिए ध्यान रखिएगा 57 में option गलत है आगे पढ़ लेते हैं आगे क्या कह रहा है सवाल आपका दूसर नंबर सवाल कि 58 में 58 कह रहा है आपको कि x minus 2 is a factor of polynomial प्लस 4 x square minus 3 x minus 18 और क्या बोला है कि x minus 2 जो है न वो इसका factor है अब factor है तो हमको और factor निकानने तो आपको न डिमिजन मेंटर आना चाहिए यहाँ पर x square से भाग देंगे कितना जाएगा एकस के वाजाईगा और यहाँ कितना जाएगा माइनस 2 x square जाएगा यहे माइनस होगय और ये प्लस होगया तो यह कट गया यह 4 प्लस तो कितना होगया 6 x square होगया हम मैं क्या करओंगा यहाँ प्लस 6x को multiply करूंगा तो कितना आ जाएगा मेरा यहां पर बुपर से बन नीचे होता लिए तो कितना आ गया 6x square minus 12x आ गया यह minus और यह plus कट गया कितना आया 9x minus 18 अब मैंने क्या करा यहां पर क्या करा प्लस 9 से कर दूँगा कितना आ जाएगा 9x minus 18 आ जाएगा आ जाएगा minus कर दीज़े कट गया 0 आ गया तो मतलब एक फेक्टर तो क्या हुआ x minus 2 था दूसरा फेक्टर कितना हो जाएगा x square plus 6x plus 9 हो जाएगा अब इसके फेक्टर निकाल लीज़े आप लोग कैसे निकालेंगे multiply करने पर तो 9 आना चाहिए और add करने पर 6 आना चाहिए तो मुझे बताएगे क्या 3 into 3 नहीं हो जाएगा हो जाएगा तो क्या लिखेंगे x square plus 3 plus 3 x plus 9 हो जाएगे x square plus 3 x plus 9 x common आया x plus 3 plus 3 x plus 3 आगया यहां से x plus 3 और x plus 3 आगया देखिए दो और फेक्टर हो जाएगे तो इसका option c आजाएगा I hope आपको यह calculation समझ में आयोगी एक कुछ भी नहीं सिर्फ solve किया है मैंने और यह सवाल अगर आपकी practice है न तो आप इसको तीस सेकेंड में solve रखते है आरा है तीस सेकेंड नेक्स सवाल पढ़े लगते है साथ नंबर सवाल कहता है आपका कि इना test in mathematics 20% of the student obtained first class अगर 20% of the student first class pass हो है बोला है कि अगर data रिप्रेंड में pie chart अब मुझे बता ही pie chart में इसको और रिप्रेंड करना है तो आपने पढ़ा होगा कि pie chart कितने का होता है 360 degree का होता है पूरा 360 degree होगा तो 100% की value 360 degree है तो एक परसेंट की value कितनी हो जाएगी तो आप बोलेंगे 360 बटे 100 तो हम से पूछा है 20% की value और अच्छी बात है सर्थ 360 बटे 120 तो यह पांच बार गया हम मुझा वरी क्या करें सकता तो सर्थ 5 से गया कितनी बार साथ बार और बहतर आगे तर बहतर डिग्रीज का आज़र आपके लिए चलिए 61 पढ़िए 61 सवाल में आपको क्या बोला है कि आपको count करने कि कितने triangles है तो एक count करते मैं इसको अलग-अलग कर लेता हूँ ऐसे मैंने अलग-अलग कर रहा है दिहां रखना से अलग-अलग कर रहा हूँ कुछ और नहीं कर रहा हूँ जो एक्जाम में गिवन है उसी सवाल को से अलग-अलग किया है तो मुझे आप यह बता दीजिए कितने number of triangles इस वाले पार्ट में है तो आप बोलेंगे इस वाले पार्ट में तीन दिख रहा है मुझे इसमें सर में को दिख नहीं गए तो मैं कैसे बताओंगा आपको construct करके मुझे बताईए अगर मैंने यह लाइन खेची तो मुझे को ट्रैंगल दिखा आप बोलेंगे नहीं सर लेकिन सर जब मैंने यह लाइन खेची न यहाँ पे तो मुझे यहाँ पे दिखा एक यह ट्रै अब सर आप मुझे बोलिए अगर ये साइड ऐसे बना दे तो कितने बन जाएंगे सर तो आप देखिए सर ये वाले पार्ट में तो तो तीन ट्रैंगल बन जाएंगे सर अब मुझे बताईए ये तीन बन जाएंगे अगर मैं इसको और थोड़ा सा वो क्लियारिटी दूँ तो मुझे बताईए क्या एक ट्रैंगल आपका ये बन रहा है चा ट्रैंगल होगे पाँचवा ट्रैंगल ये बन रहा है छट्रा ट्रैंगल ये बन रहा है कितना होगे छे ट्रैंगल साथवा ट्रैंगल ये बन रहा है च्वटसा आठवा ट्रैंगल ये बन रहा है ठीक्या आठ ट्रैंगल होता अधिया बन आपका विततक गिन सकते हैं एक प्रट्राइंगल हो गए अब पुर मुझे बताईए क्या यह ट्राइंगल नहीं बन रहा और यह बनतु गए 13 तो यह बने 2 आपने बताई दी थी यह वाले कि तो सर पांच हो गया अब है और सर फिर आप देखिये चसाट है यह बना ऑन गया सर आप देखिये साथ वा यह बना और बताएं अब मावा यह बना और बताएं, बोटा सवा ट्रैंगल आपको यह तीन बने थे यह यहां पे एक बना चार और चार बने और आपको मैं दिखाता हूं तीन चार यह पांच वा यह रहा आपका चार यह रहा बड़ा वाला साथ वार यह रहा आथ इसमें आपको दस ट्रैंगल बनेंगे तो आपको करते हैं वापिस एक बार हो क्योंकि यह प्रैक्टिस मांगती है चीज़े वापिस करते हैं ज्यादा टेंशन लिलेना है ठीक है तो यह मैंने यह बना दिये तो मुझे बताईए कितने बनगे तो एक यह बनगे बहुत सभी बाते तो जैसी मैंने यह लाइन खेची तो मुझे आप बताईए सर कितने ट्रैंगल बनगे तो आप बोलेंगे सर देखो एक हमने बड़ा गिन चुके हैं तो उसके बाद बना तीसरा यह वाला और चौथा यह वाला सर बन गया चार ठीक है अब सर मुझे बताईए यह क्या नहीं बन रहा है यह बन रहा है सर पांचवा यह पांचवा बन गया सर और सर क्या देख रहा आपको अमुझे बताईए पाचवा बन गया सर ये देखिए छटा ये छटा बन गया सर बन गया सर छटा और बता ही सर छैय होगा न अपने इस कोड़ा साई से पन देखे ये छैय होगा और एक पूरा ये सात्वा एक पूरा ये इसी लाइन पर आठवा एक पूरा ये नवा और एक पूरा ये दसवा तो पूरा टोटल दस ट्रेंगल इसमें है तीन ट्रेंगल इसमें तो तेरा इसमें आंतरा आजाए ओके इस्टी फाइट पड़िये SCF और LC अगरे अगरे नमबर साथ 12 एंड 44 SCF इंटू LCM इक्वल टू A इंटू B होता है तो 12 गुणा 140 केदर रहा एस यहां ठीक है यहां ठीक है तो तो ट्रेंगल इसमें आजाएं और इसन्टेटर ऑगि एक किसी सख ऑह क होगे पडिए मुझे बताईए कि परạoर परिमाब किया होता है तो आप disposТак si time on YouTube घॉपाई कॉंस्तेंट है तो फाइ जो है directly कि और से हुआ तो मुझे बताईए 10 परसेंट बढ़ और square में क्या होता है pi r square होता है तो r दो बार आ रहा है तो formula के लग जाएगा a plus b plus a b upon 100 होता है कितना जाएगा 21% अब है 69 69 कह रहा है आपका कि 2x cube plus x square minus 2x minus तो आपने पड़ाया factor theorem अगर 2x plus 1 इसका factor है तो इसको हम equal 0 देंगे और minus half रख देंगे तो अगर minus half रखने पे अगर x का value हम minus half रख देते हैं और इसमें डाल देते हैं और अगर हमारा आपका वही उत्तर हो जाता है तो वी आउंस का answer जाएगा 70 बोल रहा है कि विकास rank 18th in the class 18th आया कहां से left side से और टोटल बच्चे कितने रखें गुरंच चास तो गुरंच चास में से अठारा माइनस करते हैं कितना नहीं सार्ड गया एक चार्ण से एक तीन और प्लस बन कितना हजाएगा 32 तो इसकी रैंक कि जाएगी लास से 32 हो जाएगी कि 72 पढ़ते है कि 72 है कि 72 कि रत्तन इस 40 मीटर साउथ वेस्ट पवन यह हमारा पवन यहां बैठ रहा है और साउथ वेस्ट यह होता है ठीक है यहां खौन है रत्तन 40 मीटर फिर बला एक ललन इस 40 मीटर साउथ यह पवन ताउ-तीस यह है यह भी 40 मीटर है पतलब क्या होला दोनों 40 40 है और कि बदर 40 40 है पतलब क्या है यह 45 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 अन्यलम में रत्न में लट में Eigen कौं सी डिरेक्शन में दो एकज से जूर कहरे हैं है पार लिखते हैं एर जो है हमारे कान आइज और टूथ जी सब क्या है एक ऐसे मतलब अंग है जो कुछ काम करते हैं और ठुड़ी जो है कुछ काम निगरती से रखी हुए दिखाने के लिए अगर किसी अच्छा तीज़ बोलता है रिक्ट ठुड़ी है ऐसी कि चेन है ऐसे बो तो पहले दों का असेंडिंग और में जमा लीजे ठीक है जमा लेंगे आप जमाने के बाद देख लीजेगा कि कितना आ रहा है जमा लेंगे कितना नमबर है एक दो चुरी एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारे बारे बारे है तो एन बाइटू प्लस एन प 76 76 कह रहा है कि the following pie chart shows daily hourly distribution of various activity in degree of the student how much time in percentage does he spend in game in comparison to sleeping game के comparison और sleeping के comparison करना हमको तो game में कितना दे रखा है 30 degree दे रखा है मुझे में कितना दे रखा है 120 degree मुझे मताइगे कितना हो गया simplest form आप बोलेंगे एक बटे चार एक सही चार हो गया सर्थ तो मुझे मताइगे कितना ज्यादा है तीन ज्यादा है कौन gaming game से तीन ज्यादा है sleeping ठीक है पर बोला क्या है अगर बोलता है कितना जादा है कौन? स्लीपिंग तो हम निकाल लेते हैं वंसों क्या बोला है? How much does percentage does he spend in game in comparison to sleeping? स्लीपिंग के comparison हमको निकाल ला है तो मुझे बताईए स्लीपिंग से कितना जादा वो है हमारा? क्या बोलता है? कितना स्लीपिंग से कितना कम है game तो आप बोलेंगे तीन किस से स्लीपिंग से? कितना जाएगा? अच्छी साज़एगा? सॉरी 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 जान नहीं जाएगा बोला है कि वह सोने की तुला में खेलने में कितना समय परसेंट वतीत करता है तो अगर समय game खेलने में एक लगाता है और चार इसमें लगाता है तो मुझे बताएगे कितना हो जाएगा दाएड़ से वाज़ए 35 परसेंट आप सरेंट अब करता है F is 1 km to the west of D B is 1 km to the east of E A is 2 km to the north of E and C is 1 km to the east of A and D is 1 km to the south of A माल लेते हैं A यहाँ है ओके बोला है कि D is 1 km to the south of A A के south में A km फिर बोला है कि C is 1 km to the east of A C जो है east में है अब बोला है A is 2 km to the north of E north of E मतलब यहाँ पर होगा हो गया फिर बोला है B is 1 km to the east of E B कहा है east of E में फिर बोला है F is 1 km to the west of D F का है west of D है जो हाँ है अब बोला है कि which three villages are in the line आप बोलेंगे A, D, D line है B option आपका सही है चलिए 79 सवाल 79 सवाल कहता है जो समा वो three prime number is 100 ओके हमने माल लिया x plus y plus z equal to 100 if one of them exceeds another number by 24 अगर एक number x है और y जो है उससे ज्यादा है choice तो x plus 24 लिख सकते हैं तो आप बोलेंगे सब 2x plus 24 plus z equal to 100 2 equation और 3 unknown तो 100 तो होने वाला है ने तो किस से करेंगे हिट और ट्राइल से करेंगे तो हिट और ट्राइल से करके देखा तो मैंने एक number मान लिया 61 61 मैंसे मैंने 24 minus कर दी तो कितने वाचेंगे जाराना चार गे 7 और 3 और 37 एक number तो हुआ 37 और एक number हुआ 61 तो दोनों का सम कितना हो गया 7 और 1 आठ 6 और 3 नो और एक number क्या हो गया 2 तो 3 number कौन कौन से प्राइम नंबर एक हुआ 37 एक हुआ 61 और एक हुआ क्या 2 यह 3 वो number है जो प्राइम नंबर है और जिनका सम सो आ रहा है ठेक है तो इसका option कितना हो जाएगा D 83 लिख देखिए क्या लिखावा है date is written as W, J, Z, J, V तो बोला है कम का क्या होगा क्या लिखावा है यह आपोजिट लिखावा है तो C का प्यूड क्या होता है X होता है O का प्यूड क्या होता है L होता है M का प्यूड क्या होता है N होता है E का प्यूड क्या होता है V होता है X, L, N, V होता है यह देखिए क्या लिखावा है 119 सत्रा और 12 तो मुझे बताइए कि अगर 119 का भाग देंगे तो कितना आएगा तो इतना आएगा तो आप गोले हैं साथ आए और साथ को मैंने तीन से गुणा किया तो 21 आगया 23 को मैंने 24 से क्या किया भाग दिया तो 8 आठ को मैंने 3 से गुणा किया चौईस आगया तो ऐसी जब मैंने एक सो चोंटर के X में भाग दिया तो कुछ नंबर आया Y और Y इंटू क्या किया जो भी नंबर किया वो कितना आया 18 आजाएगा तो मुझे बता हिए ऐसा क्या नंबर लिखूं कि वहां पर जब मैंने 29 को मैंने 29 से भाग दिया कितना आया आपको तो आप बोलें छे आएगा आएगा और छे वे जब मैंने 3 से भाग दिया तो अठारा आ जाएगा यहां पर इसलिए आंसर 29 हो जाएगा अब बोला है सवाल कि हमें नंबर स्वम 11 तू 58 डिजल बाए 7 बट नॉट बाए 3 तो सेवन से डिविजल होना प्रया नंबर कौन से 14 है फिर 21 होगा 21 तीन से डिविजल है इसलिए हम उसको लिखेंगे नहीं ठीक है फिर 28 है फिर 35 है फिर 42 है और कार्ट देंगे हैं 49 तो कित का ओप्षान चार हो जाएगा 86 कर दीजे 86 कहता है आपका कि A is richer than B A बड़ा अमीर है B से और C is richer than A D is richer than C E is richer than all if they are made to sit in the above degree of richest who will be the central position so central position दो यां साटा हो दो यां साटा हो तो C आजाएगा ऑप्षान 87 सवाल पढ़िए 87 सवाल करता है कि इनने दूर देर रैबिट्स एंड पिजन्स ठीक है तो रैबिट्स और पिजन्स है क्या बुला इफ हैट्स आर काउंटेट देर टू हंट्रड तो मुझे तही है एक्स और वाई कितना हो जाएगा 200 फिर बुला इस लेक्स आर काउंटेट तो हो जाता रैबिट्स कितने पर होते हैं तो आप बुलेंगे चार एक्स और अगर मैं बात को पिजन्स कितना होते हैं 2Y कितना हो जाएगा 580 दो एक्वेशन दो अन्नोन आप सॉल करके आंसर नह 91 सवाल पढ़ लिए अगर 91 सवाल कहता है कि ठीक है इसको मैं पी माल लेता हूं तो यह कितना हो रहा है डबल हो रहा है पांस साल के अंदर तो नेक्स्ट पांस साल में कितना हो जाएगा पांस हो जाएगे चार हो जाएगा फिर डबल हो जाएगे आट पी हो जाएगे और फिर पांस साल में कितना हो जाएगा डबल हो और चोईस कितने हो जाएगा एक साथ 16 बत्त एक सो बांद गए तो एक लाथ बांद गए हजार रुप हो जाएंगे आपते पास तो यह आधर आज़ा आपका डी ऑप्शन 92 कहता है कि चूज दा ओर वन आउट बी 6 एफ एच 14 और बोला है जे एल 22 और एन पी 31 क्या बोला है चूज दा ओर वन आउट ओके तो मुझाता है यह बी का नंबर कहले सकते हैं दो और चार च्छे होगे च्छे और आठ 14 दस और बारा बाइस 14 और पी कितना होता है 16 तो कितना होता है 30 होता है तो यह गलत है मतलब इसका ओप्शन डी आ जाए 96 96 पढ़िया आप 96 का कहता है कि दर रोज आर ओ एस इवा गुलाब 6821 दिया हुआ है अगर मैं बूलूँ चेयर को चेयर कितना दिया हुआ है आपको पिएच एई आई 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 आग चेयर दिया हुआ है नाइन जएवन थ्री फोर फाइफ सिक्स अप्रीच पी आर इस दिया हुआ है नौच एक चार तीन ऊके तो बोला है सर्ज का बता दी कि मुझे होता है अगर नंबर लिखियो उते हैं तो 682 तो होते नहीं सोगा- upcoming मिन का हुआ है शक्राइब में लिए थे हैं इतना कि इतना कि इतना दिया हुआ है लिए ठीम फजें कि लिए चायज दिया हुआ है कि मा एक अग्राइब चाहर फॉर चाहर चाहर कमाल सब्त्रेख करता सांत है त्थी त्याने व्हेंँ सब्सक्राइब आपadora 99 सवाल पढ़ लीज़े 99 सवाल कहता है कि A is the brother of B A कौन है brother है किसके B के अच्छी बात है plus C is the father of A C कौन है father है किसके A के D is the brother of E D कौन है brother है और E is the daughter of B तो E कौन है daughter है किसकी B की और D is the brother of E तो D कौन है रखा हुआ the uncle of D is uncle of D कौन होंगे तो यह बताईए अब मुझे बता दीजिए यह इनकी बच्ची है यह इनकी daughter है E इनकी daughter है और B की B और D में के रिलेशन है मावे टे रिलेशन है हमको पता नहीं है यह plus भी हो सकता है ठीक है तो हमको यह doubt है यह ही इसके uncle होंगे इतना पता हमको बस तो यह इसका option दे जाएगा अब मुझे बता दीजिए 100 100 सवाल क्या कहता है आपका 100 सवाल कह रहा है कि एक जनवरी 1995 को क्या है Sunday है और बोला है कि एक जनवरी 1996 को क्या होगा तो मुझे बताइए 1995 क्या है तो क्या लीपियर है आप बोलें मैं से लीपियर तो नहीं है लीपियर नहीं है तो एक बढ़ा दीजिए कितना आजाएगा बंडे इसका हम से कितना आजाएगा बंडे ओके और सवाल नहीं है 100 सवाल हो चुके है तो आपने देखा कि हमने आपने देखा कि हमने इन सवालों को मुश्किल से मुश्किल से 55-55 मिनट में सॉल्ट कर दिया है मुश्किल से बता रहा हूं आपको इतना में को लगता है हमने ज़्यादा टाइम नहीं लिया है हमने सिर्फ 40 मिनट में पूरे सवाल रीजनिंग और मैस के हल कर दिया है तो मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर आप लोग की प्रैक्टिस अच्छी होगी और आपकी बेसिक लियर होगी तो आप लोग सवालों को बहुत जल्दी हल कर सकते हैं हाँ जैसे कुछ सवाल है जिसमें ट्रैंगरुस को करते हैं और पूचे जा रहा है और पिछले चार साल की नठीक पी आपको यह वी वी कैसा आगा कमेंट बउस में भरूर लिखिए गा जय हिल आ और जय वारत झाल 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 झाल